प्रेक्षिस से राया आज मतुरा में कंस के यहां नारजी माराज का पदारपन हुआ नारजी माराज का स्वागत किया कंस ने तो नारजी माराज ने कहा कंस से किराजन आपका अफ्तरू जो बर्ज में जनम लिया है उनको आप आज 11 बरस और कुछ उपर दिन हो गए फिर भी आप उन्हें मार नहीं भाए कंस ने का नारजी माराज से नारजी माराज मैं खूब बड़े-बड़े रक्षसों को भेज रहा हूं लेकिन समाचार मिलते हैं कि वो खुद मारे गई वा नारजी ने का आप ऐसा कोई उपाई करे राजन आपके पास में जो वो शियुजी का दिया हुआ धनूस है ना और यहां उस धनूस का एक मेला लगई है यहां बतुरा में और मेला देखने के लिए आप कृष्ण मनराव को भूल रही है बरे जिसे वो मेला देखने में रहेंगे पीचे से आपके जो यह बड़े बड़े राक्षस है ना चानवर मुष्टिक यह मार देंगे एक रिष्ण मललाम को कंस ने का यह तो ठीक है लेकिन उने यहां ब्रिंदाबन से यहां मतुड़ा लावे कौन तो नारजी ने का अकरूर जी है ना उनको भेजो लेकिन सुनो राजन मैं परसू आपकी विजेश्री देखना चाहता हूँ परसू कंस ने का ठीक है नारजी माराज अगर आपका आशिर्वाद राना परसू मेरी मिजेश्री जरूर होगी है ऐसा कहकर नारजी माराज वहां से चले गए पतुरा से और व्रिंदा बना गए जब साम के समय भगवान कृष्ण वलराम दहिया चना कर लोट रहे थे तो नारजी माराज ने जाकर प्रणाम किया और नारजी ने का प्रभू आप आयत कंस का उदार करने के लिए मामा जी का उदार करने के लिए लेकिन आप तो इस ब्रिज की लिलाओं में ही मतन हो गए बगवार सरी कृष्टने का नारजी महराज मैं किसी को मारता नहीं हूँ जब कंश का अपने आप पाप का घड़ा भर जावेगा ना तब उसका अंत्रनिश्चित है नारजी ने का नहीं मैं और कोई नहीं सुनना चाहता मैं परसों कंश को मरा हुआ देखना चाहता हूँ बैस और कुछ नहीं चाहता बगवान कृष्टने का नारजी महराज से नारजी वहाँ तो कंश को मेरे बारे में केके आए और यहां मुझे कंश के बारे में कह रहे हो नारजी महराज ने का प्रभू आपको बता है मेरा तो स्वाभावी यह सही है बगवान ने का ठीक है नारजी महराज चले गए सामपो गया चला करे बगवान कृष्ण बलराव धर पर आये इधर मतुरा में रात के समय अक्रूर जी को बिलाया कंस ने और अक्रूर जी को कहा कि अक्रूर जी आप वरिंदा बन जाओ और कृष्ण बलराव को यहां लेकर आओ और जब वो मेला देखने में लगे रहेंगे ना तो पीछे से धोके से चानूर मुष्टिक जो यह बड़े बड़े रक्सिस है ना वो सब मार देंगे कृष्ण बलराव को आप लेकर आओ यहां क्यों क्यों कि वहां जो भी रक्सिस भेजता हुना में समाचार मिलता है कि वो खुद मर गया हुआ जाके अकरोजी ने मन में सोचा कि अगर मना करूंगा तो यह मुझे यहीं मार देगा तो अकरोजी ने का ठीक है राजर मैं सुबह जल्दी जाओंगा साम तक में वापिस आजाओंगा यानि मैं कर जाओंगा और परसों वापिस ले आओंगा प्रिष्ण बलराम का अकरोजी सुबह उठे सनाध ज्यान कि आज एक रिया से निक्रत होने के बाद में जैसे ही रत में बेटे और रत का मुझ कर दिया वरंदावन की तरह अब मतुरा से विदावन दस किलो मेटर दूर है वो यहां से बीजे नगर जितना है लेकिन दस किलो मेटर जाने में अकरोजी को दस गंटे लग गए क्यों इसलिए लग गए कि अगरोजी मनी मन सोच रहे हैं कि आज ग्यारा बरस बाद में ग्यारा बरस और आज त्रेपल पावन दिन हो गए क्रिश्न बलराव को यहां उतुरा से गए हुए कनया को गए हुए आज मुझे वो देखेंगे तो मुझे प्रणाम करेंगे काकाजी आ गए काकाजी आ गए ऐसा बन में सोच रहे थे तो कहीं गोडा पाने पीने लग जावे कहीं धाली अली गांश खाने लग जावे सुबह से साम हो गई साम के समय जैसे ही व्रिंदावन पहुचे ना तो व्रिंदावन में जंगलों की तरब से आज भरवान स्री कृष्ण ड़या चला कर लोट रहे है जैसे ही रत को देखा कृष्ण मलराम दोड़ पड़े रत की तरब अरे काकाजी आए है काकाजी आए है तरब आकर अकरूर जी को प्रणाम किया अकरूर जी से का काकाजी आपका स्वास्ते तो ठीक है अकरूर जी ने का ठीक है लेकिन सुनो कनिया मैं आपको यहां से लेने के लिए आया हूँ भगवान स्री कृष्ण ने अक्रोर जी से का, खागा जी सब मुझे पता है, आपको कंस ने भेजा है, मामा कंस ने भेजा है, लेकिन सुनो, आप गर पर जाते ही माय सुदा को मत कहना कि मैं किश्ण बलराम को ले जिया जा हूँ, सुबह बता देंगे, जब हम निकलेंगे ना, तब बता देंगे, या रा अब क्रिष्ण बलराम के संग अक्रोर जी आये हैं, तो व्रिंदावन में जैसे ही परवेश किया रत, तो सब ब्रजवासी एक दूसरे को कहने लगे, अरे भाईया कोई परदेशी आया है, अरे भाईया कोई परदेशी आया है, सब ब्रजवासी रत के पीछे पीछे चलने लगे क्योंकि पुराने ज़बाने में कोई गाड़ी कार भी आखके गाउं में आ जाती थी ती ना तो सब गाउंवाले村े कार को देखते थे गाड़ी को देखते थे अरे भई आल ये गाड़ी या ये कार किनके यहां आई है क्योंकि पहले सादन बहुत कम थे एक आज़ कोई गाओं में आजाओं जो सब देखते थे लेकिन आज़ कर कोई ना देख क्योंकि गर गर में गाड़ियां हो गए अरे कोई परदेशी आया है ये सुनकर सब अबरिजवासी आये रत के पास में इतने में अकरूर जी अंदर चले गए मा ये सुदा के याँ नंद बाबा के याँ नंद बाबा ने पहले तो अकरूर जी को भुजन करवाया भुजन कराने के बाद में उंचा कि अकरूर जी आपको याँ आपका याँ आना कैसे हुआ तो अकृरूर जी ने का आज मैं कृष्न बलराम को लेने के लिए आया हूँ इसी बात सुनते ही मा ये सोदा ने का अरे अकृरूर अगर तुमें मेरे प्राणों की आऊश्यक्ता है तो मैं सेज निकाल कर दे दूगी लेकिन मैं कृष्ण बलराम को तुम्हारे संग नाई भेज हूँ क्यों कि कृष्ण बलराम तो मेरी आँखों के तारे हैं मैं इनको नहीं भेज सकती मतुरा अक्रूर जी ने का वहां मेला लगा हुआ है दिखाने के लिए ले जाओंगा ना मैं नहीं भेज हूँ इतने में नंद बाबा ने का मैया यह सोजा से देवी इतनी जीद मत करो हाँ ठीक है तुम अखेले नहीं भेजोगे प्रिश्ण बलराम को लेकिन सुनो मैं भी जाओंगा इसके बाल सका वो सबजावेगी कल मेला देकर परसों हम कनया को लेकर वापिस आजावेंगे मना मत करो जाने ही दिये और हाँ अभी में निकल जाता हूँ गाडियों में बेन गाडियों में सुबह ब्रंग औरत में उठे और कलत करिश्ण बलराम और अक्रोजी रत में बिटा कर ले आएंगे इनसे पहले ही हम चले जाते हैं जिके सका हो रहा हूँ नंद बाबा सबी बाल सका स्रीदामा मदुमंगल जो सका थे वो सब मत्रा की तरब रवाना हो गए राद में आज राद में भगवान स्री कृष्ण सोय हुए थे तो रात में नीद लगे तो क्या देखते हैं कि मा यसोदा पास में नहीं है कनया उठे और आवाज लगने लगे मैया ओ मैया दर से बहार चोक में आए भवान स्री कृष्ण तो क्या देखते हैं कि मा यसोदा आज एक खंबे की सिर लगा के मत्य रात्री में रो रही है कनया ने का मैया तुम रो क्यों रही हो मैया यसुदा ने का रहे लाला तू सुबह बहुर होते ही निकल जावेगो आल ये मेरे का मेरे आखों में आशु आ रहे है रहे वैया क्योंकि जिस मा का बेटा जीवन में कभी घर से निकले ही नाए गाउं से निकले ही नाए और जी दिन गाउं से बार जावे परदेश जावे तो उस माबाप की आखों में आशु आई जावेगे भैया इसलिए मैया ये सुदा से कनिया कहते हैं कि मैया मैं सुबह जाओंगो और कल मिला देखों वह परसों वापिस आजाओंगो परसों वापिस आजाओंगो मैया ये सुदा ने काठी सुबह जैसे ही चार बजे भगवान स्री कृष्ण बलराम रत में बेठे नंद मेंड का जैसे ही दरवाजा खुला तो क्या देखते हैं हजारों गोपियां सामने खड़ी है अज्जारों गोपियां सामने खड़ी है दरवाजे के सामने और अकरूर जी से कहती है सभी गोपियां अकरूर जी तुम चाहो ना तो हमारे प्रान ले जाओ लेकिन कृष्ण बलराम को हम जाने नहीं देंगे यहां से ब्रिजे से, ब्रिंदावन से अकरूर जी रत को रोक लिया भगवान सरिक विश्ण बलराम नीचे उतरे और कन्या रादा राने से कहने लगे रादी का तुम्हें तो पता है मैं आगे नहीं जाँगा तो आगे की विला हम होगी कैसे इसलिए आप इन गोपियों को समझाओ ना रादा रहानी की कहने बर सब गोपिया एक तरफ हो गई आज भवान सरे किश्ण बलराम वाप में रत में बेटे और जैसे ही जाने लगे थोड़ी दूर गए ही थे के पीछे से मा यसोदा दोड़ी हुई आ रही है कभी गीरे कभी उठे रोती हुई आ रही है अरे लाला अरे कनवा अरे रुप तो सहीरे भईया जैसे ही अकरूर जी ने रत को रोखा कृष्ण बलराम दोनों रत से नीचे हुद रे और मा यसोदा की बोदी से जा लगे मा यसोदा ने का अरे लाला अरे कनवा आज मुझे पतो अब चलियो है कि तू मेरो बेटो लाए तू तो देव की वसुदेव को बेटो है रे तन्या ने का नहीं महिया मैं तेरो ही बेटो हूँ मैं तेरो ही बेटो हूँ तब मा यसोदा ने का लाला तू मा जाकर देव की वसुदेव को ये मत कहना कि एक पकोडी के खातिर मुझे रसवई में नहीं उसने दिया एक पकोडी नहीं दी मुझे कनया मा यसुदा की आंकों से असरू पूचे गोपिया मा यसुदा को पकड़े हुए है और कनया बलरामर रत में बेट गए और का कि मैंःा में कल वापिस आजाओंगो योनी कल तो कह रहे थे परसू आजाओंगो आज कह रहे हैं कल वापिस आजाओ भगवान स्रीकृ belonging नहीं आज मरिदावन को छोड़कर मतुरा की तर बरवाना हुए मज्द्य मारे के में अक्रोर जी जैसे ही यमना जी में रत को रोका यमना जी में स्नान करने गए न तो क्या देखते हैं कि पानी के अंदर भगवान स्री किष्ण चतर बुझ रूप में दिख रहे है बार देके तुरत में दिख रहे हैं अक्रूर जी को विश्वास हो गया कि ये क्रिलो की नात है इनको कंस नहीं माल सकता भगवान स्री कृष्ण को बदराम जी को मतुरा में लाए और मतुरा के नगर के बार छोड़ दिया और अक्रूर जी ने कहा कि मेरी वो कुठिया दिख रही है माँ पजार ना तो कनिया ने कहा कि अक्रूर जी समय मिलेगा तब आवेंगे आप पजारो अक्रूर जी चले गए सब सका मिल गए वां कृष्ण बलराम है सब सकाओं ने कहा अरे लाला तुमारे याँ ननियाल तो बड़ा सुंदर है बड़े सुंदर सुंदर मेर है अब कनिया को क्या पता कि मामा जी हमें कनिया मन में सोच रहें कि इन बरज सकाओं को क्या पता है कि मामा जी हमें किस भी ये बुलाया है सुन लाला ऐसा करें तुमारे मामा जी से मिलने के पहले हम कुछ स्नान कर लेए स्नान किया यह मुलाजी में तो एक सका बोलियो मदू मंगल अरे लाला बड़ी सरम लगे रहे भई ऐसे कपड़े भी नाई है थोड़े कपड़े की विवस्ता हो जावे ना तो फिर ठीक रहे ननियाल में चलेंगे कनिया ने का अभी विवस्ता करते है जब उना के किनारे एक गाट पर धोबी वस्त्र धोरा था तो कनिया ने उस धोबी को आवाज लगई मामा जी उच वस्त्रों की विवस्ता हो जावे तो बहुत बढ़िया रहे दोबी ने का अरे कनिया जो काम राजा दो तिन गंटे बाद में करेगा वो काम मेरे हाथ से हो जावेगा चले जावे यहां से कनिया ने का मामा जी हम तो बड़े प्रेम से कह रहे हैं कि कुछ बस्तों की विवस्ता हो जावे तो इतने में वो कपड़े दोते हुए एक हाथ में लट लिया और कनया को मालने के लिए दोड़ा और मनी मन कह रहा है कि जो काम राजाबाद में करेंगे वो अभी में कर लेता हूँ जैसे ही उसे आते देखा तो मदुमंगल स्रीदामा ने कहा अरे कनया वो पूतना वालो हाथ मामा जी को दिखा दे वो पूतना वालो हाथ मामा जी को दिखा दे और सुन हम तेरे पीछे है दरने की मात नहीं ठीक है कनया दिखा दे अब जैसे ही वो धोबी पास में आया तो भगवान स्री कृष्ण ने डाल पर एग ठपड लगाया दोभी का प्राणांत हो गया जो वस्त्र थे सब वस्त्र पहन लिए अब आगे की तर बरवाना हुई है तो स्रीदावा मदुमंडल कहते हैं अरे लाला अब ओर ज्यादा सर्म लगे रहे भई अरे पहले तो वस्त्र नहीं थे इसलिए सर्मा रहे थे अब वस्त्र हो गए अब क्यों सर्मा रहे हो मदुमंडल ने खा भईया ये वस्त्र थोड़े ज्यादा लंबे है ये वस्त्र थोड़े ज्यादा लंबे है क्योंकि वस्त्र चावे यहां तक ही यह तो यहां यहां आपको बाओं आ रहे हैं का तुछ दर्जी के पास में जाके शिलवा देवें कटवा देवें तो बहुत बढ़िया रहे हैं वाईया सब अब रिजिस से काउंट को कनया ले गए एक दर्जी के पास में वस्तरों को कटवाया सही पहने वापिस अब आगे के तरफ निकले तो सब मतुरावासी को कि कंस कहें दिया था कि कोई भी कृष्ण बलराम का स्वागत नहीं करेंगे लेकिन रस्ते में नहीं कर सकते लेकिन सब अपने अपने घरों से तो कुस्ववर्शा करी सकते हैं ना सब अपने अपने धरों से तो कुछ बवर्सा करी सकते हैं कृष्ण-बल्राम और सब सकास चल रहे हैं उपर से मतुड़ामासी शब कुछ बवर्सा कर रहे हैं इतने में मदू मुंतन ने का रहे भैया या तेरे नमियाल में गूशते RS उतना स्वागत हो रहा है तो वह मामा जी कितना स्वागत करेगी है हमें तो बहुत सरम आ रही है रहे भईया लेकिन सुन गले में थोड़ी माला होगे तो ठीक रहे रहे है तो एक सुदामा नाम के माले के घर पे गए माला पहनी अब आगे जैसे ही जा रहे थे तो क्या देखते है भगवान स्री कृष्ण बलराम समसका निकल रहे थे तो एक स्त्री हात में कटोरा है उसमें चंदन लिये हुए है निकल रहे थे पास रहे थे तब भगवान स्री कृष्ण ने मन में सोचा कि सम सकाओं के सिर पर मस्तक पर चंदन लगजावे तो और ज्यादा बढ़िया रहेगा जैसे ही वो उस्त्री निकल नहीं थी उसी समय भगवान स्री कृष्ण ने आवाद लगाई अरे सुंदरी तो वो नारी तीन जगर से टेटी हुई थी कूबडी थी तुन्होंने सोचा कि जीवन में पहली बार आवाद लगए है मुझे सुंदरी कहकर किसी ने पुकारा है जैसे ही वो कूबडी पास में आई वो राजा कंच के चंदन गिस गिस के अपने हाथों से राजा कंच के लगाने के लिए निया जाती थी में लोगे लेकिन व्हवान स्री कृष्ण ने का अरे सुंदरी आज मेरे सकावों के और मेरे और मेरे बही डव भया की चंदन नहीं लगा हुआ है मस्मध पर चंदन लगा दोगी क्या कोवडी ने मन में सोचा कि आज जीवन में पहरी बार किसी मुझे आवाज लगाई सुन्दरी कह कर क्यों नहीं लगाऊंगी लगाऊंगी सभी के चंदन सब सकाओं के बलराम जी के कनया के सब के चंदन लगा दिया तद अभईया ने का भईया कनया से के चंदन तो लगा दिया लेकिन कुछ बेट भी देनी चाहिए क्योंकि आपने कहा था ना सुन्दरी कुछ बेट दो दो, सुन्दरी बना दो कनया ने का कूबडी से जरा मेरे पास में आओ जैसे ही वो पास में आई बगवान स्री कृष्ण ने अपने तीन अंगुलियां उसे के गले पे यहां जैसे ही लगाई और एक दीरे से जटका मारा तो वो जो तीन जगे से टेटी थी ना वो सीधी हो गई और प्रम सुंदरी हो गई भूल ये स्री बाल कृष्ण लाले की बगवान की जिश्व्यक्ति पर गिपा हो जावे ना तो पिर के नहीं क्या है एक नजर भी पढ़ जावे ना ठापुरी की हमारे उपर तो ही हमारा जीवन समर जाता आज बगवान स्री कृष्ण वालराम जीशे ही महलों के अंदर गुष्णे लगे तो एक मदमस्त हाती आया पूवलिया पीड़ नाम का उस हाती का उदार किया बगवान ने बड़े बड़े राक्षस आये उनका भी उदार कर रहे हैं और जेसे ही रंग में अंदर पहुँचे तो मुष्टिक बगवान स्री बलराम जी को पकड़ लिया कि मुझसे युद करना पड़ेगा जानूर ने बगवान स्री किस्ण से को पकड़ लिया कि हमसे युद करना पड़ेगा तो दोनों भाई कहने रगे मामा जी हमको तो युद करनो आवे ही नाइ हमने तो युद करनो आवे ही नाइ चानवर उष्टिक ने का हमने इतने बड़े बड़े राक्षसों को भेजा उतना अरिष्टासुर, व्योमासुर, बकासुर, बोमासुर सब का उदार किये कर दिया आपने और तुम कह रहे हो कि हमको युद करना आवे ही नाई तो कन्याने का मामा जी वो जितने भी राक्षस तुमने भेजे थे ना वो सब मरे मराये थे, हमने थोड़े ही उनको मरा, वो तो पेले ही मरे मराये उदे लेकिन अब हम से युद करना पड़ेगा तो भगवान है, बलराम जी ने मुष्टिक को उठाया साथ बार आकास में घुमाया और जैसे ही दर जमीर पे डाला, उसके प्राणान्त हो गया इदर चानूर पर भगवान स्रीक्रिष्ट ने एसा एक मुष्टिक प्रहार किया कि उनके मुक्त मुक्त से और नाग से रख बेरने लगा वहीं चामीन पर गिर गया, वहीं उसका प्राणान्त हो गया तुलंत भगवान स्रीक्रिष्ट ने दोड़े और जहां कंस मेटा हुआ थाना, वहां पहुंच गए और जाकर तुलंत मामा जी के बाल पकड़ लिए कंस आवाज लगता है कंस आवाज लगता है ए चानूर अरे मुष्टिक तुम कहा हो, जल्दी आओ याँ यह मुझे पकड़ लगता है, मेरे बालों को पकड़ लगता है, जल्दी आओ कंस आवाज लिए अरे कंस आवाज बालों को छोड़ भईया बड़ा कश्ट हो रहा है, बड़ी तकलीप हो रही है, बड़ा दुख हो रहा है कन्या ने कहा, मामा जी आज पक्तों चलियो कि बाल पकड़े तब कितनों कश्ट हो रही है कितनों दुख हो रही है, अरे ग्यारे साल, यानि जब मेरी मा की साधी हुई थी न, तीस साल पहले उस समय, विदाई के समय मेरी मा के आपने बाल पकड़े रहत से की जाता तो उसे कितना कश्ट हुआ होगा, मामा जी आज पतों चो चलियो तुमें कि बाल पकड़े में कितनी तकलीप हो रही है कितनों कश्ट हो रही है कनिया कहते है मामा जी मेरी करप देखो, नजर से नजर मिलाओ तुमारी म्रत्यू सुदर जावेगी लेकिन मामा जी चिला रहे हैं अरे मुझे बचाओ, अरे चानूर, अरे मुष्टिक, अरे कोई होए जो भी होए जो मुझे बचाओ तो सही इतने में भगवान स्री कृष्ण ने मामा जी को शिदाशन से उठाया और उठाकर जमीर पेजे माना और कंश का उद्धार हो गया जैसे ही कंश का उद्धार हुआ जो जितने भी मतुरावासी थे किरतन करने लगे नाचने लगे क्यों क्यों कि जब तक कंश खाना त्ब तक मतुरा में कोई हस भी नहीं पाया थ notify कोई जोर से हस भी नहीं पाया थ घा सब मतुरावासी की हसी चीन ली थी लेकिन आज सब हस रहे हैं नाच रहे हैं हाई ये कुछ पला हम भी कीर्दन कर ले वे को बुंद में रो है को पाल में रो है स्रीबा के भी हारी नंदलाल में रो है को बुंद में रो है को पाल में रो है स्रीबा के पिहारी नतलाल मेरो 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 है को विंद मेरो है को विंद मेरो है को विंद मेरो है गुपाल मेरो है गुपाल मेरो है बोल ये स्री वरिंदावन बिहारी लाले की जयो शुकदेव जी के तेया राजा आज बगवान स्री किष्ण ने कंश का उदार करने के बाद में नाना उगर सेन को राजगर्दी पर बीठाया काराग्रे से मुक्त किया आज बगवान स्री किष्ण ग्यारा बरस और चपन दिन के बाद में मा देवकी और वसुदेवजी से मिल रहे है जब जनम हुआ था ना उस समय एक आज घंटे के थे बगवान कुछ मिंटों के, कुछ गड़ी के लेकिन आज बापिस जब मिले ना तो ग्यारा बरस और चपन दिन के बाद में मास पिता से मिलना हुआ मा देवकी निहार रही है लाला को और देख गर मनी है मनी यसुदा को धन्यवाद कर रही है कि आज मेरो लाला गयो तो तब एक गंटे को डई गड़ी का था लेकिन आज आया है ग्यारा बरस चपन दिन बाद में आया है लेकिन लग यह सारा है जिसे पीस बरस का बालक आया क्योंकि जो माता पीता जिस उलाद का लालन पालन ठीक धंग से करे ना वो दिखने में थोड़े हश्ट पुष्ट हो जो अब आज मादेव की वसुदेव भगवान सरी कृष्ण से मिले प्रणाम किया भगवान सरी कृष्ण ने सब बर जिवाशों ने नंद बाबा ने सरी राबा ने मदुमंगल ने सभी ने का अरे लाला अब भईया मामा जी को भी उद्दार हो गयो अब वापिस चले मैया ये सुदा को कहके आये थे ना कि परसु आ जावेंगे तो आज हो गया भईया परसु चले वापिस कनिया ने दो टुक सब्दों में कह दिया मदुमंगल स्रिदामा अनंद बाबा को कि आप चलो मैं जल्दी आने का प्रियतन करूँगा ऐसा सुनते ही सब बिर्जबासी रोने लगे वाईया अरे लाला अरे कनिया मा यसोदा को आपने भचन दे के आये ते कहकर आये ते कनिया ने का हाँ लेकिन में जल्दी आने का प्रियतन करूँगा आप मेरे थोड़ा और काम है आप बदा रो अब सब जितने भी बाल सका दे सब नंद बाबा सब बरज लोट आए इधर मा देवकी ने भगवान स्री कृष्ण का मुंडन संस्कार करवाया जन्यों संस्कार करवाया और योज्जे ने सांधिपन मुनी के आस्रम पर पढ़ने के लिए भेज दिया सोलई विद्या को शीका भगवान ने वाँ सुदामा नाम के ब्रामन से मित्रता हुई गुरु दक्षिना में गुरु फुत्र को लाखेल दिया पांच जन्यों संक अपने पास में लिया और वापिस आज मतुरा आ गए और आते समें सुदामा से के के आए तबी हमारी नगरी जरूर पदार ना हो ये नहीं कहा कि मतुरा आना ये जरूर कहा ता कि मेरी नगरी जरूर पदार ना अब भगवान स्रीक्रिश्ने आज अपने मतुरा में महलों में अपने कक्स में बेटे थे मा देव की मनी मनी विचार कर रही है आज जीवन में पहली बार, सुनो, जब मैं बावड के बाते पे कता की ना, भजन नहीं चल लाता, लेकिन जो हमारे जजमान अपटवारी साब, इनकी माताजी सुनती थोड़ा कम थी, तो उन्होंने सोचा भजन चल लाती का, अर्धी माबा, भजन चल लाती का, तो वो नाजने लग नहीं, ये भी उन्हीं की बेहन की लड़की है न, ये भी थोड़ा कम सुनती है, पता ना चल ले के बाई, भजन चल ले हो है के ता चल ल प्रेम से बोल ये स्री राजे राजे हाँ ये तो इस मामा भाण मामा जी का बात है तुमने भाण जी को इसा कुन सा अशिरवाद दे दिया जो तुम्हारी तरह इंडर्चे करने लग गई अब सुकुदेव जी मारा जी राजा प्रेक्षित को कहते हैं कि राजा पहला जी पहला जी साउंड वाले का कह रहा हूँ जो भी बच्चे हैं पीछे तार लगे हुएं नगे तार उन सब को यहां बिठा दी थी कोई पीछे राखो इमता भी नहीं दुर रहा हो एक भी बच्चा मत रखो सब को बुलालो इदर क्योंकि तार लगे हुएं इदर बुलालो सब को सुकुदेव जी मारा जी राजा प्रिक्षित से कहते हैं राजा आज बग्वान स्रिक्ष्ण अपने कक्ष में बेठे हुए है मादेव की मनी मन विचार कर रही है मादेव की कनया के कक्ष में गई तो आज कनया जोर-जोर से रो रहे है प्रिक्ष्ण दोडे दोडे वशुदेव जी के पास में आई और कहने लगी स्वामिमी आज हमारा लाला रो रहा है क्या पाथ कोई तकलीब है या कोई किसी ने कुछ कह दिया वसुदेव ने का मैंने तो कुछ ही नहीं का आ लेकिन देव की ने का का तुम जाओ तुम सही उनके पास में वसुदेव जी ने का आप मुझे क्या बता क्यों रो रहा है इतने में उद्दव जी आ गए उद्दव जी से का आप जाओ कनेया को पूँचो कि आप रो क्यों रहे हो उद्धोजी आए भवान स्री कृष्ण के कक्ष में जैसे ही प्रवेश किया कक्ष के अंदर है तो कनेया तुरत दोड़ कर आए और उद्धोजी से गले लगी है और जोर जोर से कनेया रोने लगी है उद्धोजी ने का अरे लाला आप रो क्यों रहे हो प्रवु आप रो क्यों रहे हो तब भवान स्री कृष्ण केहते है रे उद्धोज आज मुझे ब्रद के बहुत याद आ रही है आज मा यसुदा की बहुत याद आ रही है आज मेरे बार सका उनकी बहुत याद आ रही है राधा की बहुत याद आ रही है इसलिए भाईया इन आखों में से या आशु अपने आप ही निकल रहे हैं रुक रहे ही नहीं उद्व अगर इनको मेरी याद आ रही होगी क्योंकि मुझे उनकी याद आ रही है तो उनको मुझे भी उनको मेरी भी याद आती होगी उनको मेरी भी याद आती होगी तब शुग्देव जी माराज राजा प्रिक्षिस से कहते हैं उद्धव ने कहा कि कनया ऐसा है ना आपको उनकी याद आ रही है उनको भी आपकी याद आती होगी लेकिन प्रभू आप तिरलों की रात हो आपको एसे रोना नहीं चाहिए तो कगनेया ने का लाला कगनेया ने का उदव हंस सुता को सुंदर कलरव और कुंजन की छाई अरे उदव हंस सुता को सुंदर कलरव और कुंजन की छाई जब मैं थोड़ा सा गूद कम पीता ना तो मां मेरी नजर उतारती थी थोड़ा सा में बीमार क्या हो जाता था मेरी मैया यसुदा हज़ार मेतियों को उलालाती थी आज मेरे लाला दूद कम पी आए आज कोई तकलीब देखे आज कोई कष्ट देखे आज मुझे मां यसुदा की याद आ रही है आज मुझे ब्रिजवास्णों की याद आ रही है और सुनो उत्व जब मैं गईया चराने जाता था ना गईया दूर चली जाती थी चरते चरते तो पास में बुलाने के लिए मैं कदम के ब्रिक्स के नीचे खड़ा होकर ऐसी में मुरली बजाता था कि गईया पूँच उठाकर बचले पूँच उठाकर दोड़े हुए मेरे पास में आ जाते थी और जैसे ही मुरली बजाना में बंद करता था तो गईया बचले सब ठेड़ी बजर करके एसे देखते थे मानूँ वो एक कहना चाहते हैं अरे लाला, अरे कानया मुरली वापिस बजाओ ना इसलिए उद्धव आज मुझे भरजी की बहुंति आ जा रहे हैं लेकिन हाँ उद्धव आप एससे काम करोगे उद्धव ने का क्या बगवान सरे कृष्ण ने का कि मैं नहीं जा सकता ब्रज में लेकिन आप मेरी तरब से जाओ और ब्रजवाश्व का हाल चाल पूँच के आओ और मेरा हाल उनने बता के आओ जाओ उद्धव ने का मैं ब्रश्पति का शीष्य ग्यानियों में अगरनी है और उनको समझा ले जाओं उनको समझा ले जाओं जो पड़े लिक ही नहीं है अनपड़ है सब ब्रजवाश्य कैने या मन में सोच रहा है उद्धव बड़ा गमंड है तुमें बड़ा गमंड है कि तुम ग्यानियों में स्रेश्ट अगरनीय हो ब्रश्पति के सिस्य हो लेकिन भईया वो ब्रजवाश्य है ना और कुछ नहीं जाने वो केवल प्रेम की बास आजाने और प्रेम में मुझ तिरलों की नाठ को नचा दिया तो तुम तो एक से पड़े लिके इंसान हो तुमें भी जरूर नचा देगे तुम आओ जो सही उद्धव ने का हाँ मैं जाऊंदा आपके कहने पर लेक लिए कि घंटे से ज्यादा नहीं जुँआ वापिस आ जुँआ तुरंत आपका समाचार देखे कनिया ने का ठीक है कि घंटे से आओगे साथ घंटे से आओगे कि साथ महिने से आओगे जाओ तो सही अब उद्व जी जैसे ही जाने लगे तो कनिया ने का सुनो तुमसे ब्रजवासी बात भी नहीं करेंगे तुम खूब कहोगे कि मैं कनिया का मित्रू लेकिन तुमसे बात नहीं करेंगे क्यों कि जब तक ये मेरा दूपटा तुमारे कंदे पर तुमारे गले में नहीं होगा ना, तुमसे कोई बात नहीं करेगा इसके ये मेरा दूपटा ले दे लिया ओदवजी ने भगवाण का दूपटा लिया गले में डाला रत में बेटे और ब्रच जा रहे हैं और इधर जा दिन से बगवाल सरी प्रिष्णे मतुरा गए है न वा दिन से ही गोपिया सब ब्रजवासी उर्स उस रस्ते पर आकर बेट जाते हैं कि जिस रस्ते से कनया मतुरा गए वा रस्ते पर जाकर बेट जागी सुबे से साम तक बेटे रवे और मन में ये सोचे कि आज लाला कहके देयो तो न गयो जाद इन से कि परसू आजाओ लेकिन परसूं से बरसूं हो गए लेकिन लाला आयाई ना आयी क्या पता आज नहीं आया कल आ जावेगा सुबे से साम हो जाती है बेटे बेटे लेकिन कनिया ना आवे ना तो वापिस मैया ये सोधा को आकर कह वे कि मैया आज भी लाला को तुम्हारी याद नहीं आई आज भी मैया आज भी नंद बाबा की याद नहीं आई कनिया को आज भी नहीं आये है तो गोपिया बेटे हुए एक गीत का रही है कि जा दिन से कनिया परदेश गए ना वा दिन से क्या केंगी है गोपिया उपरा हरी निर्मो एरे समरा जाई मशो परदेश मारा हरी निर्मो एरे समरा हरी निर्मो एरे जाई मशो परदेश मारा जाई बश्रों प्रदेशी सावरा जाई बश्रों प्रदेशी हाँ अनि निनमों इरे कर नहीं ही हा जाई बच्टो अपनते कर गया को जादे के किरता किरता किस गजी रे किरता किस गजी मारी अंगल्यारी रे किवाना हरी निर्मोरी रे समरीया जाई बचो पर देज किरता देजा साथ ओ, सोवडाने धूदन तो जगे गई रे तो जोड़ाने धूदन के काई रे अर्चो गण है रोखेश अब रामी दूदर में गई रहे हैं कर दो जड़नी दो देश्ट दूदर में गई रहे हैं कर दो जड़नी दूदर में गई रहे हैं अब रहे हैं कर दो जड़नी दूदर में गई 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 रहे हैं काईरों काजजी करूलें काईरिकलन गवाद सांगरिया महरा काईरिकलन गवाद पंची को परवेशन गिरे कर दो जड़नी दूदर में गई रहे हैं कर दो जड़नी दूदर में गई रहे हैं काईरिकलन गई रहेक Дhr 우ों काजजी करूलें कलम करूबना शांगरिया कलम करूबना कर्दी को काजजी करूरे करम करूबराय सावर्या मारा करम करूबराय साथ सब्द की शाई करूबराय साथ सब्द की शाई करूबराय हरी गुरति श्रीयों करां करां डाले लिए सब्द की शाई करूबराय बदीरियर साथ सब्सक्राई करूबराय साथ सब्द की शाई करूबराय साथ मेरा ने किर्धर बिन्या दिए किर्धर बिन्या दिए पर्धर बदीरो बेटी महारा हरी दिर मोई ए समधिया जाई बशोपने कर्दिया जाई बशोपने बदिया जाई बशोपने किर्धर बशोपने किर्धर बशोपने जब उद्धर जी रत में बेटकर आरे ते जैसे ही रत की उड़ती हुई दूल नजर आई तो सब भिजवासी रत की दोड़ पड़े अरे आज कनेया आए लहा है आज हमारो लालो आ गयो है सब दोड़ पड़े इतने में एक सखाने कांब आज जानंगो कनेया से मिलने सब भिजवासी कह रहे है अरे तू क्यों नहीं जावेगा आज कनिया बरसों से आ रही है वो दे पूरत दिक्र रही है तू क्यों नहीं जावेगो कनिया से भी लगे सका ने का कलाला लाला ने का काला कि परसों आऊंगो अरे परसों सो बरसों होगे मैं उनसे नाराज हूं भी नहीं जाओंगो वो छोटा सा सका हुआ ही खड़ा है सब बाल सका दोड़ गए और जितनी बाल सकाते सब दोड़ गए जितनी गईयां गिला सब पोच उठा कर गईयां रंद की तरफ दोड़ गए है कि आज हमारे पुरिली बजाने वाले वापिस बरिज में आ गए है जेसे हिरत के पास में पहुँचे सब बरिजवासी तो क्या देखते हैं कि उनसे पहले ही जो छोटी सका मना कर राता ना मैं नहीं जाओंगा तो वो पहुँच गया पहले सब बरिजवासी ने का ले तो तो मना कर राता तो वो सका ने का मना तो उने कर राता लेकिन पहले में कनया के मेरे सका के मेरे लाला का दरसंदो कर लो बाद में बाद नहीं कर लो पहले देखतो लो में उसे लेकिन सब ब्रिजवाशी क्या देखते है कि रत में कनया नहीं है कोई दूसरा व्यक्ति है उद्धोजी ने का अरे ब्रिजवाशियों मैं गृष्ण का सका हूँ मुझे तुमसे मिलने के लिए कनया ने मुझे बेजा है ब्रिजवाशियों ने का वारे कनया वारे लाला याद भी आई मरसोबाद में तो भी तुम मिलने नहीं आया तुम तेरे सका को भेज दिया सब नीची गर्दन करके सब ब्रिजवाशियों आपिस जाने लगे कुछ बात ही नहीं कर रहे है इतने में उद्वजी ने का अरे सखाओं नंद बाबा मा यसोदा का महल कहा है मैं मैया यसोदा नंद बाबा से मिलना चाहता है सबी ब्रिजवाशियों का उद्वजी से आप नीचे उतरो रत से जीसे ही नीचे उतरेना तो उद्वजी से कहने लगे ये क्या है ये पानी बेता हुआ आ रहा है उद्वजी ने का क्या है ब्रिजवाशियों ने का भाया ये कोई पानी नहीं है ये कोई नाली नहीं है ये कोई नाला नहीं है अरे ये जो आहना ये मा ये सुदा नंद बाबा के महल से बेहते हुए अस्रूं आ रहे है जा दिनसे कनया ब्रिजवाशियों को छोड़ कर गए ना वा दिनसे नंद मैन में हजार उनला को गोपिया बेटे बेटे रोती है नंद बाबा मा ये सुदा रोते है तो उनके आशूं की ये जो पनार है आशू बेहते हुए आ रहे है उड़व की पेधी सेटी की सक गई आ इतना प्रेम करते हैं ब्रिजवाशि कनया से लेकिन य मुझे मिझा ये सुदा से नंद बाबा से मिला तो दो बरजवाशी उद्दव जी को ले गए नंद महर के सामने और कहा कि वो जो सामने बेटी हुई है वो मा यसोदा है और वो जो कोने में बेटे हुई है ना वो नंद बाबा है लेकिन सुनो जा दिन से कनया गए है ना वा दिन से मैया यसोदा रो रोकर हांकों से दिखना कम लग गया कानों से सुनने कम लग गई इसलिए थोड़ा उनके पास में जाकर जोर से बोले ना उद्धव जी देका ठीक है जैसे ही उद्धव जी गए मैया यसोदा को जाकर कहने लगे यसोदा जी मैंया मैं प्रणाम करता हूँ मेरा नाम उद्दव है मैंया मैं प्रणाम करता हूँ मेरा नाम उद्दव है ना सुनी मैंया यसोदा इतने में जोर से बोले उद्दव जी मैंया प्रणाम करता हूँ मेरा नाम उद्दव है एसा संद सुनते ही उद्धव जी से मैया ये सोदा कहती है अरे उद्धव दीरे बोल रहे दीरे भाया सुबह से मेरो लालो पड़ो परिशान कर रहे है कभी माखन मांगे कभी चंदा मांगे कभी बहूं मांगे सुबह से पड़ो परिशान कर रहे है अभी अभी सुलायो है इस पलने में उद्धोजी ने का कनया तो वा मतुरा में है मैया यसुदा कह रही है अभी अभी सुलायो उद्धोजी ने का मैया से का है कनया मैया यसुदा ने का अभी तुमें दर्सन कराती हूँ उद्धव जी का हाथ पकड़ा मैया यसोदा ने और पलने के पास में ले जा रही है जैसे ही पलने के पास में गई मा यसोदा दडाम से गिर पड़ी और कहने लगी अरे उद्धव मैं भी कितनी पागल हूँ रहे मेरे लाला को गए बरसो हो गए लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि आज मेरा लाला पलने में सो रही हुए अरे उन्ता हो इसी चोक में है ना जब मेरा कनिया छोटा था तो उसे नेला के दूला के चुटिया बना कि आखों में काजल लगा के पेरों में पाईजम पेना के उन्गली पकड़कर जब में चला रही जिना इसी चोक में तो वो कनिया मेरा लाला ठूंका मार मार के नाचता था रहे आज वो सब बाते मुझे बहुत ही आगा है और उद्धाओ एक बात मुझे बहुत है याद आती है कौन से दूरी दूरे अंग सोहत शामजू के सिल्बनी सीर चूनर चोटी खेलत खात फिरे अंगना पेजन बाजत पिरिक चोटी वाच्छवी कोर सिकान विलोकत बारत काम कलान दिगोटी काग के भाग कहां कई है हरी हाथ से ले गयो माखन रोटी काग के भाग कि काई है हरी हाथ से ले गयो माखन रोटी हरे उदव जव मेरा लाला इस चोक में हाथ में रोटी लेकर गूम रहा थाना उसी समय एक काग आया उड़ता उड़ता और मेरे कनया के हाथ से रोटी लेकर चला गया कनया मेरा लाला रोता हुआ आया और कहने लगा मैं या मैं उस काग से युद करूंगा क्यों क्यों कि मेरे हाथ से रोटी लेकर चले हो गया अरे उद्धव जब उन्य क्रिष्ण की बाल लिलहों को मैं याद करती हुआ इन आखों से हसुरू रुकते ही नहीं है और हाँ जब मेरा लाला गया चलाने जावे गया दूर चली जावे एसी मुरली बजावे कि काली गूमर गया उँपर पूँच उठा कर दोड़ती हुई मेरे लाला के पास में आकर खड़ी हो जाती धीरे और हाँ मेरी याद करके ना हया लाला कोई बात नहीं क्योंकि मैं उसे डाटती थी पटकारती थी लेकिन कम से कम उसके नंद बाबा की याद करके तो आ जाता रहे उन्होंने तो कभी कुछ नहीं का उनकी याद करके भी ना आया कोई बात नहीं लेकिन कम से कम गोपियों की याद करके राला की याद करके तो आ जाता हुआ पिस बरज में उद्धव ने का मैया नेका eciana norm קणाया घर्शियों का दर्सन करणा चाहूं घर्शियों नेका मैया येशोदानेका उद्धो जमुना के किनारे कदम के उर्षिक के लिचे हजारो गोफिया मेटी है अब वहाँ चले जाओ राजा राने के गोपियों के सब के दर्शन हो जावेंगे वही जवा उद्दव आया जहां गोपियां बेटी हुई है बीच में रादारानी बेटी हुई है उद्दव एक व्रिक्ष के पीचे चिप गया और गोपियां आपस में जो बाते कर रही है उन बातों को सुन रहा है एक गोपि केरती है रादारानी से रादेजू रादे आज मुझे सपना आया सपने में मैंने देखा कि जब मैं पनगट पे पानी लेने गएती न पानी की घगरी बनी बरी जब मैं वापिस आ रहे थी तो मेरे पीचे-पीचे कनया आ रहे थे और जैसे ही मैं बुढ़ कर देखी न तो मेरी आँख खुल गई और आँख खुली तो क्या देखते हूँ कि वो तो एक सपना था लेकिन सपना बहुत अच्छा था बहुत सुन्दर था इतने में दूसरी गोपी कहती है रादेजी से कि शोरी जी आज कनया मेरे गर पर आए माखन की मटकी से मजे से माखन निकाला खाने लगई थे उसी सपने में जाग खुल गई एद्रश्य हो गए कई नजरी नहीं आए सभी गोपीयों ने सपने में क्या क्या देखा सब बता रहे हैं सपना किन को आवे किसका आवे जिसको जिसकी याद बनी रहे ना वो ही रात में सपने में दिखे और गोपीयों को या रात दिन याद बनी रहे कनया की इसलिए सपने में भी लाला को ही दरसन कर रही है किसोरीटी से पूछा सभी गोपियों ने आपने क्या देखा सपने में तो किसोरीटी ने का जिनको सपना आता है ना उनको मैं परणाम करते हूं क्योंकि आप सपने में तो कनया का दरसन किया तो आपको सपना नहीं आता है सब गोपिया के रही है किशोरी जी से क्या आपको सपना नहीं आता है तो किशोरी जी ने का गोपियों से अरे सपना उसे आता है जिसे नीद आती है ना तो मुझे नीद आवे नीद नहीं आवे तो सपना नहीं आवे सपना नहीं आवे तो सपने में एक नया का दर्शन के से करूँ जा दिन से एक नया गए ओ है ना बाद उन से मुझे आखों में नीद भी नहीं आई यह सब द्रश्य यह सब द्रश्टान के और उद्दव जी सुम रहे हैं उद्यव जी के ज्यान की दूसरी सीड़ी किस गए। इतने में एक बरमर उड़ता उड़ता आया गोपियों ने का काले से कभी प्रेम नहीं करना है। काले बड़े धोके बाज होते हैं। अरे सुपनका ने प्रेम किया तो राम से नाग कान काथ दिये बेचारी के। जीस जीस ने प्रेम किया था काले से उन समको दोकाई दिया। राजा हरीश्चंद्र ने प्रेम किया। क्या मिला भेटे मिकदे। पतनी मिकदे। खुद डोम के मालग दे। इसलिए जीस जीस ने प्रेम किया सब को दोका मिला। हमारे प्रान निकल जावे कनया की याद में। लेकिन जैसे ही प्रान निकलने लगेना कनया की याद आ जावे। और ये निगोडे प्रान वापिस अपने यतास्तान पे चले जावे। ब्रमर वापिस दूसरी को पिकेती है। अरे सुने। इस ब्रमर के सामने कुछ इसी बातें मत करो। क्योंकि ये भी काला है और कनया भी काला है। जो काला होता है न वो एक दूसरे के मित्र होते हैं ये वापिस जाकर कनया को कह देगा। तब ब्रमर ने का मैं कुछ नहीं कहूंगा ब्रमर मां से चला गया। इदर उद्धव जी ये सब वाते सुन रहते तुरंक आए और आकर मा किशोरी जी के गोपियों के चर्णों में लेट गए। प्रनाम करने लगे। मैं उद्धव हूं मुझे समा करना। जिसे ये खड़े हुए तो उद्धव जी कहने लगे। आप जिन की याद करते हैं ना वो तिरलो की नात है। वो कनया तिरलो की नात है। अब वो यहां नहीं आवेगे। कौन उद्धव कह रहे हैं। यह आपका एक मैन है ना यह भगवान में लगई है। प्रिष्ण की याद छोड़ दीजिये। तब गौपियां कहती है। उद्धव मन ना रहे दस पीस। एक हो तो सो गयो साम संद आरा देश। अरे उद्धव मन कोई हमारे पास में दस बीस तोड़ी है। यह एक मन है वो भी शाम में लगा हुआ है। तो हम दिलों की नात में लगा हुए कैसी हमारे कनवा में लगा हुआ है। गौपियां कनईया को भगवान नहीं समझते। गौपियां तो अपना सका समझती है। प्रेमी समझती है। तब गौपियों की ऐसी बाते सुनी। तब सुगदेव जी कहते हैं कि गौपियों के प्रेम में उद्धव जी एसा बोता लगाए। कि उन्हें पता ही नहीं चला कि एक दिन निकल गया, दो दिन, पांच दिन, मैना, दो मैना, तीन, चार, पांच, साथ मैने हो गए। उद्धव जी को जब होस आया तो क्या पाया कि गौपियों के चरणों में पड़े हुए है उद्धव। उदो सूदो है चलों सुन गोपिन केवों ज्ञान बजाई डुम डुमी और प्रेम बजायों डों उदो सूदो है चलों सुन गोपिन के वोल ज्ञान बजाई डुम डुमी और प्रेम बजायों डों जब उद्धव जी को होश आया ना तो उद्धव जी ने कहा गोपियों से राला राने से सुनो अभी मैं जाता हूँ मतुरा और कनया को अभी मैं आपके पास में लेकर आता हूँ इतना आप प्रेम करते हैं कनया से और फिर भी आपको छोड़ गए तुरंत उद्धव जी वहां से गोपियों के चरणों से उठे और दोड़ लगा दे सीधे मतुरा आए और कनया से आकर मिले और कनया से कारे किनया इतना निर्मोई है इतना तुमसे ब्रेम करें कोई ऐसा जीव नहीं है जो तुमसे प्रेम ना करता हो ब्रेम मानव की बात तो छोड़ो लेकिन कोई ऐसा जीव नहीं है जो तुमसे प्रेम ना करता हो और उन प्रेमियों को तुम छोड़ कर एसे ही यहां आद है सुकदेव जी केती है राजा प्रिक्षि से राजा जब एसे बाते कही रहे थे उसी समय उद्दव जी से का भगवार स्रीक्रिष्ने आखे तो बंद करो जैसे ही आखे बंद की तो भगवार क्या लीना जी काते हैं आके उद्दव जी खोली ना तो भगवार स्रीक्रिष्ने के पास में रादा राने खड़ी है रजारो गोपिया कड़ी है उद्धव जी ने का ये क्या लिला हो रही प्रभू कनेया ने का उद्धव मैं राधे के बिना एक पल भी नहीं रह सकता क्योंकि राधे के बिना मैं आधा हूँ ये तो आप जो कहते हो ना मैं बड़ा ज्ञानी हूँ में बड़ा ज्यानी हूँ, तुम्हारा ज्यान चला प्रिदि में, उद्धव समाय आचना करने लगा, ये प्रभू प्रेम के आगे ज्यान भी फ्रीका लगी, क्यों? अरे ज्यान से भगवार ज्यादा प्रसन ना होवे, उसे पेड़े प्रेम से ज्यादा प्रसन होवे, भाव का पूंका हूँ में, भाव ही बस एक सार है, भाव से जो मुझे भजता है, वो भाव से बेड़ा, वो भाव से बेड़ा, पार है, प्रेम से बोलिये स्री रादे रादे आईए एक बजन सुलने में जी मुखण आवो ठोसेदी किरी दनी आवो ठोसेदी मातवबा मंदिल में तो मोहन आवो तो शाली की दल आवः तो शाली वादवरा मंठीर में निया भाई एकली-खली अर्मोहन आवो तो करी मरह भाउरा आवो तो करी मादुला मंदिर मेंक्विरा एकली-खली मांदूरा मंदीर में पीरा एकली करी में पीरा एकली करी में पीरा एकली करी मांदूरा मंदीर में पीरा एकली करी में पीरा में पीरा एकली करी में पीरा एकली करी में पीरा एकली करी में पीरा एकली करी मांदूरा मंदीर में पीरा एकली करी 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 देखे वो तो सामरा में बाशुरियां पर जाबू जी देखे वो तो तामिया में मंतरियां पर जाबू बजावे लिसाब जोरे बाशुरियां पर जाबू जोरे शामरा उतना आवो तो तैरी मादुरा मंदिल में वीरा एकली करी मादुरा मंदिल में वीरा एकली करें मादुरा में वीरा एकली करें मादुरा में वीरा एकली करें मादुरा मंदिल में वीरा एकली करें मादुरा में वीरा एकली करी मादुरा एकली करें मादुरा में वीरा एकली करें मादुरा मदिल में वीरा एकली करें आवो तो करी मर गिर्दर आवो तो करी मादूरा मंदिर में मीरा एकरी करी सहावा मंदिर में मीरा एकरी करी मादूरा मंदिर में मीरा एकरी करी प्रेम से बोलिये स्री राधे राधे अभी कुछ पल पहले एजमेर से पदा रहे थे सहीद मेरे नजर कमजोर ना हो तो सबसे पीछे ही बेटे होंगे अभी पदार जो आगे है रतन बावजी के पास में एक सो एक गुम्त सर्जन की तरब से अब बाद भगवान स्री सुगदेव जी केते हैं कि राधा कंस की जो दो पत्रियां थी अस्त्री और प्राप्ती दोनों ही अपने तंस का उतार होने के बार में दोनों ही अपने पिता जरासंद के पास में गए और जरासंद से कहने लगी अस्त्री और प्राप्ती दोनों ही कि पिता जी आज हमारे पती देव को कृष्णे ने मार दिया है तो राजा जरासंद तेईश इक्षोएडी सेना लेकर मतुरा पर चड़ाई कर दी हार गया एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छेर, साथ, आप, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, च्रदा, पुंदा, शोडा, सत्रा बार हार गया सत्रा बार ही मतुरा पर चड़ाईगी, सत्रा बार हार गया अठार भी बार जरासम ने ग्यारा हच्चार पंडितों को पूजा में बिठाया और कास अभी ब्रामन देवताओं से ब्रामन देवता पंड़ जी माराज अठार भी बार में मतुरा पर चड़ई करने के लिए जा रहा अगर इस बार में जीत गया मतुरा पर वीजे पाली तो मैं ग्याराई चर गुरामनों को इतना सारा सोना चांदी हीरे जमारात दूँगा कि साथ पीडी बेटे बेटे खावे ना तो अभी खत्म नहीं होगा इतना धन दुशा अब जैसे ही अठार भी बार जरासंग ने मतुरा पर चड़ाई की तो कनया ने बनराम जी से कहा भाईया आज एसा करे मामा जीर भी रहा गए आज एसा करे हमेना मतुरा छोड़ कर चले या से क्यों? अरे रण में कोई पीट दिकाता है रे कनया दू भाईया ने का तो कनया ने का हमेशा जीतते ही जीतते हा रहे हैं एक बार हार भी देखने में दू भाईया ने का हमें सब रण छोड़ कहेंगे क्योंकि रण को छोड़ कर भाग जावेंगे तो रण छोड़ कहेंगे तो कनया ने का माखन चोड़ तो केते ही हैं जीर चोर केते ही हैं एक नाम रण चोर और पड़ जाएगा इसे ज्यादा और क्या होगा? अब भागते आगे निकले तब पीछे से आवाल लगता है रण चोर बागते हैं रण छोड़ तो भाग रहे हैं, इतने में उनका नावमी पड़ गया, रण छोड़ रहा है, बोल ये सी रण छोड़ रहा है, आगे भगवान ने एक कालियम नाम का राक्षस आया, प्रभु ने मुझकुंती द्वारा उसे भर्ष्म किराया, फिर एक परवत पर चड़ गए, परवत से दोनों भई ऐसी चलांग लगाए, इसी दे समुदर में वहाँ, विश्व करमाजी ने एक दुवार का नगरी बनाई हुई थी, उस नगरी में जाकर रहने लगे, रातों रात सभी योग माया को इस्तारा किया, सभी ये दुवांच योग माया से दुवार का में चले गए, बहुर ये दुवार का दे से की, क्योंकि दुनिया में कोई कहते है, पंड़ती हम अनात है, हमारे कोई नहीं है, ना भाई, ना भाई, ना माता, ना पीता, ना सका, ना बंदू कोई, हमने का भाया, इस दुनिया में कोई अनात नही तो द्वारी का नात है इसलिए कोई है नाम całंग समझे कि हमारे कोई नहीं है सब हैवा अब दुनिया वाले भला ही तुम्हारे ना हो लेकिन द्वारी का नात तो तुम्हारा ही है ना उन पर विशुआत रके शुकदेव जी केते हैं द्वारी का पर आने के बाद Raajan एक रेवत नाम की कन्या थी रेवती, जिनके साथ में बलराम जी का विवा हो गया, इधर एक कुंटिनपूर के राजा, जिनके चार बेते हैं, समसे बड़े बेते का नाम है रुकमी और समसी छोटी कन्या, जिनका नाम है रुकमनी, समंदर से परकट हुई थी ये कन्या कमल के पुष्ब के उपर से राजा भिश्मक ने वो कन्या लाकर अपनी पत्नी को दा दी और कहा कि आज से हमारे चार बेटे हैं ना उनके संग में एक ये बिटिया भी अपनी है और मनी मन सोच लिया जब वो कन्या जवान हो गई रुकमनी ली तो मन में ये सोच लिया कि द्वारिका की जो राजा है भगवान स्रीकिष्ण उनके साथ में इनका विवा करूँगा मैं अपने हाथ से कन्या दान करूँगा लेकिन जब माता पिता सोचे कि मेरी बेटी का विवा में वहां करूँगा और उसी घर में माता पिता की बड़ी संतान कोई बेटा हो वे ना तो बेटा कहता है अपने माबाब से नहीं मेरी बेटी के साथ फलाने से नहीं धिकडे से करूँगा माबाब कहते हैं पलाने लड़के से विवा करेंगे भाई कहता है पलाना लड़का अच्छा नहीं है हम उससे के साथ विवा नहीं करेंगे किसी दूसरे के साथ विवा करेंगे अब लेकिन भगवान स्री कृष्ण इधर द्वारिका के राजा बन गए तो सुगदेव जी मालाज राजा प्रिक्षित को कहते हैं कि राजा इधर जब रुकमनी जी ने सोचा कि भाई किसी दूसरे के साथ में विवा कर देगा यानि भई की इच्चा है कि सिसुपाल के साथ में विवा हो और इधर राजा भिश्म की इच्चा है कि मेरी बेटी का विवा द्वारिका का जो राजा है प्रिश्मून के साथ में लेकिन रुकमनी जी आज बाबी जी के पास मैं गई और बाबी जी से जाकर कहने लगी कि भाईया मेरी साधी मेरा विवा सिसुपाल से कर रहा है और परशू स्व्यमर है तो रुकमी भी आया और अपनी बैन से कहने लगा सूने परशू स्व्यमर है लेकिन स्व्यमर नाम का है तुझे माला सिसुपाल के गले में डालनी है तो रुकमनी कुछ बॉली ना भाबी जी के पास में आई और बाबी जी से कह तो बाबी जी ने कह सुनो तुमें एक पत्र लिखो तुमें एक पत्र लिखो अब रुकमणी जी पत्र लिख रही है पत्र में क्या लिख रही है बड़ा सुन्दर पत्र लिख रही है और पत्र में लिखती है रुकमणी जी स्रुत्वा गुनान बुवन शुन्दर स्रणुवतामते निर्वश्य कन्न विहारे तरोगतापमे रूपंद्रसाद्रसीमता मकिलार्टलाबान जव्य शुत विशती चित्रम पत्र तम्म में रुकमनी जी लिखती है पत्र में सुरुत्वा हे प्रभु हे गौपाद आपके मेने सुरुत्वा याने किवल गुन सुने हैं इतना बड़ा पत्र लिखा सुन्दर एक ब्रामन को दिया और ब्रामन देवता सीधे द्वारिका जाकर भगवान स्री कृष्ण को दिया और भगवान स्री कृष्ण उस पत्र को पढ़ रहे है और क्या लिखा हुआ है कि सुरुत्वा नुक्मन जी कह रही है हे प्रभु हे गोविन्द मेने केवल आपके गुनों को सुना है आपको देखे नहीं है आपको ये नहीं देखा कि आप काले है कि गोरे है कि लंबे है कि छोटे है लेकिन हाँ आपके गुणों को जरूर सुना है और बुवन सुन्दर आप के लोग में सबसे सुन्दर आप ही हो आपके गुणों के माजिम से आपका लग रहा है इतना सुन्दर पत्र पढ़ रहे हैं वहवान स्री कृष्ण और क्या लिखती है रुकमणी जी कि हे ब्रभू हे नाक जो वस्तु सिंग को मिलनी चाहिए वो वस्तु कोई सियार ले जावे तो यह कहां का धर्म है अब आप यह सोच रहे होगे कि मैं रुकमणी जी को लेने के लिए आऊँ लेकर जाऊंदा कहां से तो स्वामी हमारा कुल में एक प्रिक्रिया है एक त्रिया है कि जब कण्या की साधी होती है ना तो साधी से पहले मा का चैनी का पूजने करने हम जाती है वहीं आप बदार जाना गाउं के बार मा का चैनी का मंदिर है मा आप बदार जाना वहीं से चल चलेंगे ब्रामन देवता के साथ में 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 ब्रामन देवता के जैसे ही रत में बेठे जाने लगे ना जैसे ही रत में बेठे जाने लगे सामने से बलराम जी आ रहे थे बलराम जी ने कहा अरे कन्या आ जा रहे हो इतने में कन्या ने ब्राहन देवता से कहा हो गया कन्या न बेठे अब नहीं जाने देगे दो भाईया अरे कनया कहा जा रहे हो इतने में कनया ने का दव बैया मही जा रहा हूँ अरे महा जाते रहे हो लेकिन घाम का नाव तो बतो जा का रहे हो अरे बैया मही जा रहा हूँ अरे महा कहा जा रहे हो इतने में ब्राह्मन देवताने का कुंडिनपूर जा रहे है अच्छा कुंडिनपूर कुंडिनपूर तो राजा भिष्म की बेती का श्यमर है कल अब पतो चलियो कि मेरो भई जवान हो गयो है साधी करने जा रहे हो है पीचे से बललाम जी ने सेनाओं से आदेश कर दिया कि जाओ कई मेरा भई भात्र प्रेम है ना कई मेरा भई है केला ना पड़ जावे सेना पती सेना लेकर जा रहे है पीचे पीचे और बललाम जी भी जा रहे है इधर भगवान जवे खृष्ण रुकमन जी को लेने के लिए मा काचैनी के मंदिर में जा रहे है उनसे पेले ही रुकमन जी आज मा काचैनी का पूजन करने आ रहे है दस हजार सकीयां रुकमन जी के चारो तरब चल रहे है दस हजार सकीयों के बीच में रुकमन जी चल रहे है और दस हजार सकीयों के चारो तरब दस अज़ार से निग चल रही है बड़ी शुरुक्षा की अमुई है रुकमी ने बहीन की रुकमनी की रुकमनी ने जेसे ही मा काच्याईनी के मंदिर में गई पूष में माला चड़ाने लागी उजन करने लागी उस समय वो क्या द्रश्य देखती है कि मूरत तो मा काच्याईनी के है लेकिन उसमें धर्शन भगवान स्रीक्रिष्ण के हो रहे है इतने में भगवान स्रीक्रिष्ण रत लेकर आए रत से नीचे उतरे तो सेनिक दे भगवान के रूपको देकर मुईत हो गये इतने में एक सीनिक ने का देखो भगवान का देखो ये जो व्यक्तिय आहरा इसका शौरूप कितना सुन्दर है इतने में दूसरे सेनिक ने का ये जगव ये कमर पर जो मुर्ली लगी ऊई है ये मुरली कितनी सुन्दर होगी इतने में का मुरली तो सुन्दर होगी लेकिन ये दिखने में इतनी सुन्दर है तो बजती कितनी सुन्दर होगी बजती कितनी सुन्दर होगी इतने में तीसरे ने का देखो इनके चर्न पादुका कितनी सुन्दर है चोते ने का चर्ण पादुका को क्या देखते हो मुकुट को देखो अरे मुकुट क्या देखते हो मुकुट में जो हीरा लगा हुआ है उस हीरे को देखो इतने में भगवान स्री कृष्ण मा काचैने के मंदिरी में पहुँच गए सेनिक सब रस्ते दे रहे हैं 10,000 सेनिक क्योंकि रूप से मोई तो हो गए सब सेनिक रुकमनी जी के पास में गए रुकमनी जी को उठाया और रत की तरब लेकर जा रहे है भगवार स्री कृष्णा सभी सेनिकों ने का वा देखो चाल कितनी सुंदर है जैसे एक कोई सिंदर आ रहा है शेनिकी तरह कितने वड़िया चाल है इनकी इतने में शेनिकों ने का चाल क्या देखते हो इनकी मुश्कांत वो देखो मुश्कुरा कितने सुंदर रहे है ये सब आपस में बाते करी रहे थे उसी समय भगवान स्री कृष्ण रुकमनी जी को रत के पास में लाए रत में बिठा दिया रत में जैसे ही भगवान स्री कृष्ण बेठे तो रुकमनी जी ने गोडों की लगाम अपने हातों में लेनी और कहने लगी दुनिया वाले यान ये ना कहे कि भगवान स्री कृष्ण रुकमनी जी को लेकर गए ना रुकमनी जी ने भगवान कृष्ण को लेकर जा रहे अब रत को चला रहे है भगवान स्री कृष्ण पीछे खड़े हुए है पीछे खड़े हुए है अब आगे बलराम जी आए बलराम जी ने क्या देखा कि रुकमने जी को भगवान स्री कृष्ट लेकर आए पीछे से रुकमी आया भगवान स्री कृष्ट से यूद हुआ रुकमी को रस्षी से बांद कर पीछे अपने रत्मे चक्के में डाल दिया भगवान बल्राम जी आये रुकमि को छुडाया इधर राजा विष्मक आया विष्मक ने कहा बेटा रुकमि मेरी ये ये की बेटी है रुकमि नी इसका मुझे कर्भादान करने दो मेरे आखों से रुकमि भी मान गया और भगवान स्रिक्रिष्णी के याँ लगन पत्री का भीज़वाई आज भगवान स्रीक्टिष्ण द्वारिकाशे पुंडिनपूर बारात लेकर आ रहे है, सब नाचते हुए, दाते हुए, बड़े प्रेम से, बारात आ रहे है, आपी आराम से परसर की दिये नाचो सबी लोग नाचो आज मेरे शाम की साधी है, आज मेरे शाम की साधी है केसा लगता है सारे संसार की साधी है केसा लगता है सारे संसार की साधी है आज मेरे शाम की साधी है आज मेरे खाजा की साधी है आज मेरे शाम की साधी है दुलग भी प्यारी प्यारी दुला है प्यारा प्यारा दुलग भी प्यारी प्यारी दुलग के भुक पर भौटी शाम के भुक पर भौटी एसा लगता है आज मेरे शाणा की साधी है आज मेरे शाणा की साधी है आज मेरे शाणा की साधी है शाण मेरे शाणा की साधी शाणा की साधी है आज मेरे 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 शाणा की साधी है आजे देशाम किसादी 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 है आजेशाम किसादी है आजेशाम किसादी है आजे देशाम किसादी है आजे देशाम किसादी है आजे देशाम किसादी है आजेशाम किसादी है आजेशाम किसादी है मंगलम् बगवान विष्णोर मंगलां गुरुडर्द्वया मंगलम् पुंडरिकाच्चा मंगला यस्तनोहरी सरन्ने द्रमंगे गूरु नारायने नमस्तोते जानि गान जबावाने जर्मा मुडगतान जयान जर्वाने इंदो मुष्नायं पदेशादेश बहुत बढ़ी है वाद है बोलिये स्री मृत्ता वने भी हारी लाले की हाशा बगवान स्री किष्न का रुक्म्नी जी के शंद मालियार्पन हुआ वेधी विदान से वेधिक मंत्रों से पानी गिरण संशकार हुआ हमारे पंडे जी मराझ फुच पल मंतर बोलेंगे और पानी गिरण संशकार होने के बादमें आगेंगी आने कानि जपाबाने ज़रमं गृतानि चातानी सरभानि श्यंतो प्रदेख्षनायां बरेपदे अमस्वस्ताये स्वस्तिना एंद्रो प्रिद्यसरवाः स्वस्तिना हाण् पूखा विष्वर विधाण। अरिष्टने में स्वास्तिनों प्रियाश बादिर्धा रात्वू मंगलम् बगवानि मिश्णोर मंगलम् गुड़त्वजार मंगलम् पंडरे काक्षार मंगला यस्तनो हरे हाशा पाणि किरिद संस्कार हुआ पंडर जी मराजी पंडरो उप्चार चे अब आगे की किरिया पंडर जी महराज हमारे अब हतलेवा होगा हतलेवा में सबसे पहले पड़वारी जी साथ आपके आर्थी मेडम का विवाव हुआ ना उसके बाद में आप विवाव हुआ है आपका भाग्या है जो भगवान स्रीप्टार जो भगवारी खारो ना पड़ी तो हकी रुकमन लादली पड़ी तो हकी रुकमन लादली जो मदबां लादली जो भगवारी तो हकी रुकमन लादली जो भर्ड़ी तो हका विवाव हुआ न bricks प्रवर्णो मारो द्वारी का रोना बन्नी तो मारी रुक्क मने लाडली बन्नी तो मारी रुक्क मने लाडली बन्नी तो मारी रुक्क मने लाडली अलो बन्नो मारो द्वारी का रोना बन्नी तो मारी रुक्क मने लाडली आजो आजो लोग भी नायके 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 वाशु जे विर रिल चाया यह सोगा नत जी पाठ भी चाया वो जे सोगा नत जी पाठ भी पसंगो या बनी तो अsın के रूकमले लादेली वो जुपी जिरागी कादी पसंगो या बनी तो मारी रूकमलम लादेली यहो बन्त मरो जरी दो आरी कारोना बन्नी तो अले रूकमलम लादेली स्रीजाद अधि नेगरी नगे लोगी नाधिनाचनी अधिलुगया नेखी नाधिनाचनी अरे बेटे को लहो हिमता पाद में आधि होजी सीधे भगवाली की आज बगान रते करें तो इनके सामने आप रामसमन्त्य करें आज अरे बंदो मारो ख्वारी का दो ना बंदि तो बदी बढ़ लादिली, बढ़ी तो माली, भड़ बढ़ लादिली, अरबंडो मालो द्वारी कारोना, बढ़ी तो माली रुगे बढ़ लादिली ओ बढ़ लादिली, और बढ़ लादिली, बढ़ मालो द्वातिली, वो बढ़ लादिली, और करतकै। करूरे छट लक्ष्मी पती जी आया तो नहावत इंतर तगल पर आया अधी को हंजीरों को मल लाद भी हो ओ रामत इंदर छट ने आया बन्नी तो मली रुख बढ़ राते ली वे बन्नो मलो द्वारी का रो ना बन्नी तो मलो द्वारी का रोना बन्नी तो मली रुख बढ़ राते ली नचो नचो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लिख मैंनेत अम्रोगोम्हारी और भंधेना से आपिजे आपूझे के विव नली और नोगोमदो भंधेना अम्रोगोम्हारी आपिजे क्वंदेना से जेवा बगता की जेवा पोलत वारी गादे सेगी तो वह भड़े गणा भजे ने सूनाया वोग्रु अबारे भड़े गणा भजे ने सूनाया उपर भड़े गणा में भजे ने सुनाया, तदे नहीं अश्या वीद परणाया मैं कजे नहीं अश्या मीन्ते पदनाया ऐ क्तारा थारी ओपी किसमत खाया मत दो भांगे रुखन भके याहा ब्रेविक वह कारा खाकी मतोपी किसमत बदनाया बत तो मरी दो परेला आज़ी अले भंच भारे वारी पारोंगा बंडी तो मारी रुख बनला देली बोले स्रीक्रिशिंचंद्र बगवाने की ये हो अब सभी प्रेम से आरती करें आरती के दर्सन करने के बाद में ही परसाद लेवें और फिर यतास्तान पे पदा रें और कल भागवजी का सब्तम दिवस की कता है जो छे दिन तक भागवजी की कता ना सुन पाए हो सात्रे दिन सुन लेवे ना तो उन साती दिन उनका सुनने का फल फ्राप्त हो जाता है और जो भी भागवजी में जो बेट करना चाहते हैं वो कल कर सकते हैं कल भागवजी का सब्तम दिवसर है अब आर्ती होगी आर्ती के बाद में सब आर्ती ले में आर्ती के दसन करें और परसाद लेकली अपने यतास्तान पे पदा रें जो आर्ती करने में वो ये क्रप होते रही है पीछे वाले को आर्ती देना कपूर गूरा करुछा बतारब संसार सारब भुझ नहीं द्रहाब सदा वसक्त विर्दया में देए हवाद बादी सहीतं मुर्दरावे अधर धर मुरल बजईयादी आरती लिशकत ़ियादी अधर धर मुरल बजईयादी आरती क्रिश्न कनाया की अधर अधर मुलिम जैया की आरती क्रिश्न कनाया की क्रिश्न कुम मत्राज जपली ओ पुरीन तुम कर्शा सुर्मार्यो क्रिश्न तुम मत्राज जनमनियो बंदगर मंगला चारकियो अधर अधर क्रिश्न कनाया की आरती क्रिश्न कनाया की क्रिश्न तुम यसदा के खईया क्रिश्न तुम यसदा के खईया श्याम बल दावू के भईया या वद बल दावू के भईया ये बद बद आई चारकियो आरती क्रिश्न कनाया की आरती क्रिश्न कनाया की आरती क्रिश्न कनाया की क्रिश्न तुम कान्साल wanna छीन तुम यसदो यस-नाया फिस्ट दुम यसदा सुने मार्यो आरती क्रिश्न कम्रोश ववश्न betशोट्स कालिया नागन थैया की आरती कृष्न कनईया की अधर धर पुरल बदैया की आरती कृष्न कनईया की अधर धर मोरल बदैया की आरती कृष्न कनईया की क्रिष्न दूम अर्जन के प्यारे शाम हो भारत मुँ रखवारे शाम भक्तन रखवारे शाम हो भक्तन थैया की आरती कृष्न कनईया की अधर धर मोरल बदैया की अधर धर मोरल बदैया की अधर धर मोरल बदैया की आरती कृष्न कनईया की कर दो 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 कर आति बोल ये स्री म्रतावनत भी हलाला की एक ओर बाद देखो वेसे गाउं की सप पेंड़ आपनी है कोई दोसरों की नहीं है लेकिन देखो जो नागला है और नागला की बepherग बेटी यहां है सबी बार बनों करती है अपनी बेटी यहां प голос करती है तो बहुत आन्दा होजा और हमारे तो वेशे बहन बेटीों की ग्रिपा है जो भी बेटी है सब यहां पता रहे हैं और पंड़जी मराज जो भी वे बेश और साड़ी सब है न एक-एक मेन बेटिन सब ने देते क्यों? अरे सब मेन बेटिनों की गृपा है सब आजो सब एक-एक लेगी जी जल्दी आजो सांति भाई आई जाए ने राम बाई इन चांदा माई यह सब आपनी है हाँ अर्वा मन्या बाई इकरटा की मन्या बाई सब दी आजो सब आप पंड़जी आप यूजिक चलाते रहे हाँ आज़ा देशां भजिया दर्शिक देवे सुनावे दे बादाम बदड़ की बिल्या कईया देवेल लगवे है आजा आजा इसा वर्या तरशी तुछ आभे लिए आजा आजा इसा वर्या तरशी तुछ नदर है पाध बर्म की बैर्या अब की दिनेर लगावे शुनर ओडाजा अबर बीरा सारी नानीरोवे नानीरोवे ले लेताली बेरे लेन लेड् spur ले आजारे टाफ़ ए तु आजारे सावरिया वन आजारे सावरिया मेरे अपर वे देर कोड़ार हुआ जा कूद है तु आजारे सावरिया अरि शाम ऐद चहता हुआ झाल झाल